अब कुछ खबरें जिलों से। मुख्यमंत्री भूपेश बघेल से छत्तीसगढ़ मदरसा बोर्ड के अध्यक्ष अल्ताफ अहमद ने रायपुर स्थित मुख्यमंत्री निवास कार्यालय परिसर में मुलाकात कर मदरसा शिक्षकों के लंबित मानदेय संबंधी समस्याओं से अवगत कराया। मुख्यमंत्री को मदरसा बोर्ड के अध्यक्ष ने बताया है कि बीते वर्षों से केंद्र सरकार से मदरसा शिक्षकों के 60 प्रतिशत केंद्रांश शिक्षक मानदेय की राशि नहीं मिलने के कारण राज्य सरकार की 40 प्रतिशत राज्यांश की राशि भी नहीं मिल पा रही है, जिसके कारण मदरसा शिक्षकों की आर्थिक स्थिति खराब है। इस पर मुख्यमंत्री ने 40 प्रतिशत राज्यांश की राशि प्रदान करने का आश्वासन दिया है। छत्तीसगढ़ी भाषा को शासकीय कामकाज की भाषा बनाने के लिए कोंडागांव में एक दिवसीय प्रशिक्षण का आयोजन किया गया। छत्तीसगढ़ राजभाषा आयोग द्वारा आयोजित इस प्रशिक्षण में जिले के विभिन्न विभागों के अधिकारी और कर्मचारी शामिल हुए। इस कार्यक्रम में छत्तीसगढ़ राजभाषा आयोग के सचिव डॉक्टर अनिल भतपहरी ने छत्तीसगढ़ी भाषा का सरकारी कार्यों में उपयोग करने पर जोर देते हुए छत्तीसगढ़ी शब्दों के शब्दकोश का इस्तेमाल करने को कहा। जगदलपुर के कलेक्टर और जिला निर्वाचन अधिकारी विजय दयाराम के ने कहा कि जिले के अंदरूनी इलाकों के मतदाताओं को भी अपने मताधिकार के महत्व का पता है और उनकी लोकतंत्र के प्रति आस्था कायम है। उन्होंने वोट नहीं करने की नकारात्मक भावना को त्याग कर देश प्रदेश के विकास के लिए मताधिकार का प्रयोग करने पर जोर दिया। कलेक्टर ने ग्रामीण और अंदरूनी इलाकों के जागरूक मतदाताओं का उल्लेख करते हुए शहरी क्षेत्रों में मत प्रतिशत बढ़ाने के लिए युवा मतदाताओं को आगे आने की आवश्यकता बताई। उन्होंने बताया कि इस समय राज्य में मतदाता सूची का पुनरीक्षण कार्य चल रहा है। दुर्ग के शासकीय आदर्श कन्या उच्चतर माध्यमिक शाला का नामकरण स्वतंत्रता संग्राम सेनानी स्वर्गीय बालाराम जोशी के नाम पर किया गया है। इस मौके पर सम्मान समारोह का आयोजन भी किया गया। आमंत्रित अतिथि विधायक अरुण वोरा और महापौर धीरज बाकलीवाल ने कहा कि आदर्श कन्या शाला का नाम स्वतंत्रता संग्राम सेनानी के नाम पर समर्पित करते हुए गर्व की अनुभूति हो रही है। कार्यक्रम में खिलाड़ियों का सम्मान किया गया। दुर्ग कलेक्टर पुष्पेंद्र कुमार मीणा के निर्देश पर एसडीएम मुकेश रावटे ने power house railway station, Supela underbridge और रेलवे दुर्ग रेलवे स्टेशन का दौरा किया। पावर हाउस रेलवे स्टेशन के निरीक्षण के दौरान उन्होंने मार्ग के किनारे बने दुकानों के अतिक्रमण को हटाए जाने के निर्देश दिए। इन दुकानों को अन्य किसी दूसरे सुरक्षित स्थान पर स्थापित किया जाएगा। उन्होंने बताया कि दुर्ग रेलवे स्टेशन को एयरपोर्ट की तर्ज पर बनाने के लिए पार्किंग व्यवस्था ठीक किया जाएगा और यहाँ दिव्यांगजनों को विशेष सुविधा दी जाएगी। इसी के साथ ये समाचार बुलेटिन समाप्त हुआ। नमस्कार।